हेलो स्टुडेंस आज हम एक्जाम पॉइंटर का विलियम वाट्सवत का पढ़ेंगे इसके पहले हमने तीन वीडियो अप्लोड कर दिये हैं अगर आप अभी तक नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेश में जाके जरूर चेकाउट कर लिजेगा उसमें हमने तीनों वीडि जल्दी से जल्दी कम्प्लीट करेंगे क्योंकि इस लिए पीडीफ एकी में हैं तो जब आपका फोर राइटर्स यहाँ पे exactly क्वेज़ लिए मिल जाएगा एकी साथ four राईटर्स का उके सेक्सपियर को मने इकम्प्लीट कर लिया ये हो गया था शेक्सपियर का अब आज हम वर्ट्सवर्थ को पढ़ेंगे सो लेट्स बिगिन विलियम वर्ट्सवर्थ बर्थ इनका कब हुआ है 1770 और इनकी डेथ हुए अट्रसो बचास में फिर देखते हैं यहां से हम इसमें सिर्फ एक्जाम पॉइंट के हिसाब से ही सारा कुछ दिया हुआ है बहुत ही अच्छा है इसके पहले हमने शेक्सपियर को कम्प्लीट कर लिया है जितना था शेक्सपियर का इस बुक में हमने कम्प्लीट कर लिया है अब वर्सवर्ट का स्टार्ट हो गया है तो वर्सवर्ट का भी कम्प्लीट कर लेते हैं ज्यादा वीडियो नहीं आएंगी इसकी दो तीन वीडियो में एक एक राइटर को हम कम्प्लीट कर लेंगे तो 7. April 17. April 1850 साथ अप्रल 1770 में इनका बर्थ हुआ था और 27. April 1850 में इनकी डिथ हुई थी और इनको क्या कहा जाता है वर्सवर्ट को लेक पोएट कहा जाता है romantic poet का आजाता है nature poet का आजाता है poet of childhood का आजाता है okay so आगे देखते है first point क्या है William Wordsworth was born in इनका जन्म कब हुआ था तो April 1770 7 April 1770 में इनका जन्म हुआ था next point क्या है where was Wordsworth born कहां पैदा हुए थे तो Cockermouth Cumberland UK में इनकी पैदाईज हुई थी third point क्या कह रहा है where's what father's name where's word के father' का caller name है То John Wordsworth है next point हैWhat's What mother's name इनकी मा का जया नम है तो Ann Cookson है next point है what's what wife's name इनकी wife का क्या नम है तो Mary Hutchinson next point है the name of Wolf Sophia sister इनकी बहन का क्या नम है तो Drothy Wordsworth next point चलते हैं worst 22 एपॉइंट पोईट लॉरेयार्ट इन इनको कब poet laureate बनाया गया तो 1843 में इनको poet laureate बनाया गया 1843 में जब Robert Sadi की death हुई Robert Sadi को कब बनाया गया था 1813 में 1813 में Robert Sadi को noble laureate बनाया गया था उनकी death हो जाती है 1843 में उनकी death हो जाती है तो 1843 में उनकी death के बाद वर्सवत को poet laureate बनाया गया अब वर्सवर्थ की पोएट लॉर्याट की जो अवधी थी जो डूरेशन था वो कब से कब तक था 1843 से 1850 तक था 1850 तक जब उनकी डेथ नहीं होई नेक्स देख लेते हैं वर्सवर्थ वर्सवर्थ कॉलरीज वन मिनट वर्सवर्थ कॉलरीज एंड शदे और फेमस एज दा पोएट साफ वर्सवर्थ कॉलरीज और रॉबर्ट शदी को कौन सा पोएट के रूप में ये लोग जाने जाते हैं तो लेक डिस्टिक पोएट के रूप में ये तीनों ही जाने जाते हैं विलियम वर्सवर्थ एस्टी क माल और रॉबर्ट शदी निक्स पॉंन्ट डेख्टए है थो में इनों 20oding का रिजन क्या था क्यों कि में प्लेशी हो जाती है पेफडहांता हुचा नेक्स पॉइंट क्या है इनकी जो डेथ होती है वो किस एज में उस समय कितने साल के थे तो 80 साल की उम्र में इनकी डेथ हो जाती है नेक्स देख लेते हैं वर्सवत बरीड एड इनको कहां दफनाया जाता है तो ग्रास मेर चर्च यार्ड में इनको दफनाया जाता है नेक्स्ट है, Coleridge was the first to criticize words-word theory of poetic diction in biography-literaria यहाँ पे पूछ रहा कि Coleridge ने सबसे पहले criticize किया था, words-word के theory of poetic diction का यहाँ पे question आ जाते हैं, यह question बहुत बार पूछा गया कि words-word के theory of poetic diction का सबसे पहले criticize किस ने किया था, तो इस ची जी Coleridge ने किया था कहां किया था अपने ही वर्क बाइग्रिफया लिटरेरियए में किया था ओके, नेक्स्ट पॉइंट डेख लेते हैं What is the complete title of poem Immortalityod? इसके complete title क्या है इस poem का तो ओड intimation of Immortality from recollections of early childhood Next point डेखते हैं Which poem was written after the death of Lord Nelson? कौन सी poem लिखी गई? लॉर्ड निल्सन के डिथ के बाद कौन सी पोयम लिखी गई तो पोयम का नाम क्या है करेक्टर आफ एपी वारियर ओके यह विलियम उर्टसवत का था तू दा पॉइंट है इसमें निक्स पॉइंट डिखते हैं रेजुलेशन एंडिपेंडेंस जो आपका वर्टसवत पब्लिजट डिस्क्रिप्टिव इसकेचेस एंड एन इमनिंग वाउक इनका पब्लिश किया गया था जो इनका ये जो पोयम था डिस्क्रिप्टिव इसकेचेस एंड इमनिंग वाउक यह फैबरुरी 1793 में फरवरी 1793 में यह पब्लिश हुआ था विलियम वर्सवाथ में से स्टेज के मिडिल स्टेज के वहां पर स्टेज के वहां पर विटनिस थे इस निएक्स पॉइंट देख लेते हैं वर्सवत की सबसे जदा मतल्ब की जो कविता है उसमें सबसे ज़्यादा किस चीज से डिल होता है तो हम्बल एंड्रेश्टिक लाइफ से उनकी पॉयम कुछ जादा ही डिल करती है next point है the girl in the solitary reaper solitary reaper में जो लड़की है वो गाती है किस भासा में गाती है किस लेंग्वेज में तो अर्स यानि की गालिक लेंग्वेज में गाती है next point देख लेते हैं the solitary reaper was composed after a tour of Scotland in 1805 and published in solitary reaper कब composed किया गया 1805 में जब 1805 में हुआ Scotland के टूर पे गया थे उसके बाद वहां से जब आए तो इन्होंने solitary reaper को कम पोच किया 1805 में स्कॉटलाइन के टूर पे गया थे और अपनी बहन डोथी के साथ गया थे जब वहां से वो आए वो लड़की को देखे कुछ काटते हुए वहां से जब आए तो इन्होंने solitary reaper को कम पोच किया अब यह पब्लिश कब हुआ था 1807 में poem सिंटू वोल्यूम्स में इसमें वर्स वर्स सेलिब्रेट करते हैं कि इसके अपनी वाइफ मेरी हचिंसन का और यह पोइम भी उन्होंने अपनी वाइफ मेरी हचिंसन के लिए ही लिखा था next the excursion dated 1840 marks the beginning of excursion जो publish हुआ था 1814 में और इसकी सुरुआत का marks क्या है the decline of words was poetic genius next point देख लेते हैं this will never do who made the comment about excursion excursion के बारे में यह किसका comment है क्या comment है this will never do one minute यह important हो जाता है this will never do यह comment है excursion के बारे में है किसका है तो जैफरी का है next point देखते है his eyes as stars of twillight fair like twillights to her dusky hair these lines are from यह लाइने कहां पे आती है तो जो वर्सवर्थ ने लिखा है अपनी वाइप मेरी हचिंसन के लिए वह poem का नाम क्या है she was a phantom of delight उसमें यह चीजे उन्होंने कहा है his eyes यहां पे her eyes यानि कि अपने wife के लिए लिखे है और वह अपनी wife के ही बात यहां पे कर रहे है okay next point but she is in her grave and oh the difference to me these lines appear in यह लाइने कहां पे आती है तो यह लाइने she dwelt among the untroden ways में आती है यह लाइने जो Lucy poems में जिसका Lucy poems के नाम से title है उसमें यह poem आती है जो आपका 7098 में publish हुआ था और यह लाइने यहां पे आती है next point वर्सवत lived for 50 years among the कहां रहते थे हैं the cumberland डेल्समें में next देख लेते हैं she gave me eyes, she gave me ears and humble cares and delicate fears a heart, the fountain of sweet tears and love and hope and joy these lines are in reference to यह लाइने किसको reference की जाती है तो ड्रोथी वर्सवत को यह लाइने कही जा रही है यहां पे किसके बारे में बॉल रहा है she gave me eyes, she gave me ears and humble cares and delicate fears तो यह जो reference है लाइनों को reference वो किसको देते हैं ड्रोथी वर्सवत को दे रहे हैं next point देख लेते हैं she dwelt among the untroden ways strange fits passion have I known a slumber did my spirit seal three and three years she grew in sun and shower तो यह इनका लूसी पोयम की जो पांच लूसी पोयम के नाम से टाइटिल है तो उसमें आपका सबसे पहली कौन सी पोयम आती है she dwelt among the untroden ways second number पे आती है strange fits passion have I known third number पे a slumber did my spirit seal and fourth number पे three years grew in shan and shower आगे क्या कह रहा है are the four poems of William Wordsworth लूसी पोयम यह चार poems William Wordsworth के Lucy poem में से है one poem was added later in 1801 बाद में एक और poem जोड़ी गई 1801 में वो कौन सी poem है तो वो poem है I traveled among unknown men ओके चार poem थी इनकी Lucy poems में बाद में 1801 में आप इन सब का date अगर देखेंगे तो यह सब आपके 1798 में यह चारो poem 1798 में में publish हुए यह सारी poem इनकी चारो बाद में 1801 में इनकी poem आई थी एक और को जोड़ा गया I traveled among unknown men यह बाद में जोड़ा गया टाइटिल दिया गया इसका Lucy poems का next point है for his poem immortality ode worse worth is indebted to मतलब यहाँ पे कह रहा है कि immortality ode के अपनी poem immortality ode के लिए worse worth किसके indebted है किसके कर्जदार है तो यहाँ पे आपका हो जाता है wargans the retreat okay once sorry once the retreat next point देख लेते है the only love sonnet of worse worth is worse worth की एक मात्र love sonnet कौन सी है to why art thou silent next which is worse worth first volume of poetry the descriptive sketches next देख लेते है the prelude is set to be the prelude को कहा जाता है spiritual autobiography of worse worth okay next who was the worse worth great idol तो worse worth ने किसे great idol माना है या worse worth का great idol कौन था तो john milton next every great poet is a teacher पर तेक महान कभी एक teacher है एक सिच्चक है I wish to be considered as a teacher or as nothing मैं मानता हूँ मेरी इच्चा है कि मुझे भी एक teacher एक सिच्चक समझा जाए या कुछ भी ना समझा जाए who said ऐसा किसने कहा है तो विलियम वर्सवर्थ का ये statement है next देख लेते हैं what does browning call about worse worth browning Robert browning worse worth के बारे में क्या कहते है क्या कहते है तो a lost leader क्या कहा है उन्होंने a lost leader next point है who calls worse worth a moral unique तो PB Shelley ने कहा है worse worth को a moral unique next point है who calls worse worth one of the chief glories of English poetry worse worth को किसने कहा है English poetry का chief glories में से एक है ऐसा worse worth को किसने कहा है तो Matthew Arnold ने कहा है next देख लेते हैं who calls the immortality ode the high water mark of poetry immortality ode को किसने कहा है the high water mark of poetry तो किसने कहा है immersion ने कहा है next अगला point है who said worse worth uttered nothing based worse worth ने कुछ ने कुछ नहीं मतब किसी कभी अधार पर कुछ नहीं कहा है ऐसा किसने कहा है worse worth uttered nothing based तो Alfred Lord Tennyson ने कहा है next point है where does worse worth compare himself to an eolian harp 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 से करते हैं next point है लिर्कल बैलेट्स came in 1798 next प्रिफेस टुदा लिर्कल बैलेट्स came in प्रिफेस जोड़ा गया लिर्कल बैलेट्स में तो अट्रासो में जोड़ा गया In preface to the Lyrical Ballets, Wordsworth examined a sonnet of Grey which one? Lyrical Ballets की Preface में Wordsworth Thomas Grey के सॉनेट को एक्जामिन करते हैं वो सॉनेट कौन सी है? तो On the death of Richard West 1742 1772 Okay, next देख लेते हैं कॉल्रिच वर्षवत फ्रेंड कॉल्रिच कौन है वर्षवत के फ्रेंड थे और इनके डेथ कब होती है 1834-1834 में यहां पर क्या पूछ रहा है कि वर्षवत ने एक अपेंडिक्स को जोड़ा किसलिए पोईटिक डिक्सन की इतिहास को पता लगाने के लिए और New Classical Poetic Diction के दिक्स को पॉइंट आउट करने के लिए वर्षवत ने एक अपेंडिक्स को जोड़ा किसलिए पोईटिक डिक्सन के इतिहास को पता लगाने के लिए और New Classical Poetic Diction के दोसों को पॉइंट आउट करने के लिए नेक्स देख लेते हैं नो प्लिजेंट इमेज़ अफ ट्रीज अफ ट्रीज अफ ट्रीज अफ स्काई नो कलर्स अफ ग्रीन फिल्स बट हुज अन माइटी फॉर्म्स दैट दो नाट लिब लाइक लिविंग मैं इस लाइन अर फ्रम यह लाइने कहां पे आती हैं तो यह लाइने आपकी प्रिल्यूड बुक वन में लाइने आपकी आती हैं ओके नेक्स्ट वे नेचर का सबसे महान कभी है और हमारे साहित ने इसे क्या किया है पैदा किया है प्रोड्यूस किया है उत्पन किया है इस इस दा रिमार्क अफ लॉंग अबाउट ये रिमार्क किसका है स्टेट्मिन किसका है डबलू जे लॉंग का है किसके बारे में है विल्यम वार्सवर्ट के बारे में है उन्होंने विल्यम वार्सवर्ट को कहा है नेक्स्ट वेर वर्दा लिर्कल बैलेट्स appreciated more than in England Lyrical Ballots को England के बज़य सबसे ज़्यादा कहा appreciate किया गया है तो America में किया गया है America में कब publish हुआ था Lyrical Ballots अमेरिका में कब publish हुआ था तो आपका 1802 में Lyrical Ballots publish होता है England में कब था England में first edition कब आया था publish कब हुआ था 1798 में हुआ था और वहीं पर अमेरिका में कब हुआ था 1802 में पहली बार next point देख लेते हैं who according to long long के अनुसार किसे has not only side but inside मतलब उनके पास सिर्फ site ही नहीं है सिर्फ दृष्टी ही नहीं है बलकि अंतर दृष्टी है ऐसा long ने, W.J. long ने किसे कहा है तो William Worsworth को का है, who calls Worsworth the historian of Worsworth Sire किसने Worsworth को the historian of Worsworth Sire का है तो Lowell ने का है next देख लेते हैं next point है a large portion of Worsworth work is, Worsworth के work का एक large portion क्या है uninspired है, okay next, a poet could not be gay in such a jokund company, where do these lines appear यह line ने कहां पर आती हैं तो यह line आपकी Def for Dills की है यह line ने कहां पर आती है Def for Dills की line ने next who criticize Worsworth for not practicing his own theory, his own poems किसने Worsworth को यह किसने Worsworth को criticize किया है कि वो अपनी ही कभिता का सिध्धान, वो अपनी ही कभिता की सिध्धान का पालन नहीं करते हैं ऐसा किस ने कहा है तो T.S. Elliot ने कहा है next just for a handful of silver he left us just for ribbon to stick in his coat who wrote किस ने लिखा है तो Robert Browning ने लिखा है किसमें the lost leader में next there neither is nor can be any essential difference between the language of prose and metrical composition who said ऐसा किस ने कहा है तो यह William Worsford का statement है next देख लेते हैं the still sad music of humanity this famous line is from your line ने कहां पर आती है तो T.T.A.B.E. में यह लाइने अब की आती है okay चलिए फिर इतना ही रहन देते हैं okay क्योंकि हम revision कर रहे हैं तो revision की short short video ही रहे तो अच्छा है ज्यादा lengthy video ना हो इतना ही रहन देते हैं बाकि next video में हम देखेंगे okay चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को like and share जरूर कर दीजेगा हाँ इसका पीडियाफ चाहिए तो आपको हीना इंग्लिस टेलीग्राम पे च्वाइन हो सकते हैं हीना इंग्लिस क्रासिस के okay और एक मरतव यह पूरे राइटर कंप्लीट हो जाने के बाद आपको पूरा पीडियाफ एक साथ मिल जाएगा पीडियाफ के परसान मत होई है क्योंकि क्योंकि सारे ही इसमें फोर राइटर सबके कंप्लीट हो जाएंगे शेक्सपियर कंप्लीट होगी के आप वर्सवाद को भी हम दो एक वीडियो में कंप्लीट कर देंगे एक मरतव यह कंप्लीट हो जाएगा देन आपको पूरा पीडियाफ मिल जाएगा okay और बहुत सारे है तब वाची पूँछ रहे थे में म Всем कब होगा तो इक्जाम की टेंशन मतने लृजिए गजाम कभी भी हो सकते हैं हां डेट नहीं आ रही है लेकिन ⁃च कोई भरोसा नहीं है वो और यह कभी भी आ सकता है डिट यहis कि अपनी प्रिप्रेशन को कॉन्टेनू रखिए उस को ब्रेक मत लगने दीजिए ठीक है मिलते है नेक्स वीडियो में थैंक यू थैंक यू पॉर वाचिंग